हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए 20 बाई 40 फीट का दक्षिण मुखी South Face Home Plan लेकर आया हूँ और यह उम्मीद करता हूँ यह आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, इसका मैंने थ्री डी व्यू तैयार किया है और यह जो है फ्रंट व्यू है। ये देखिए, यहाँ सामने से रोड जा रहा है और इतना जो है रैंप लगा दिया गया है गाड़ी के जाने के लिए। और यहाँ पे देखिए इतना फ्लावर बेड दिया गया है जहाँ पे आप फूल पौधे लगा सकते हैं। थोड़ा मैं जूम करता हूँ तो आप लोग देख लेंगे। ये देखिए, पहले आप लोग बाहर का व्यू देख लीजिए, फिर मैं अंदर का लेआउट जो है आप लोगों को समझाता हूँ, इसका डायमेंशन वगैरह। तो देखिए, यह इसका राइट साइड व्यू है। यह जो प्लॉट है यह तीनों तरफ से पैक है, इसलिए बाहर से कोई विंडो नहीं दिया गया है। यह इसका रियर व्यू है और यह देखिए जो है राइट साइड व्यू आप लोग देख सकते हैं। और यह देखिए जो स्टेयर केस है, इसके ऊपर जो है एक स्लोपिंग रूफ दिया गया है कि जिसके जिससे कि बारिश का पानी घर के अंदर ना जाए और वह पीछे से निकल जाए। ये देखिए इसका फ्रंट व्यू। तो अभी मैं आप लोगों को अंदर का लेआउट समझाऊंगा और उम्मीद करता हूं कि यह प्लान आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। इसका थ्री डी व्यू आप लोग ज़रूर पसंद करेंगे। इसमें सब कुछ मैंने एडजस्ट किया है। तो दोस्तों, जो लोग चैनल पर नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ वह लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो चलिए अब इसका जो है हम लोग लेआउट प्लान देख लेते हैं कि इस घर के अंदर सब कुछ जो है कैसे लेआउट किया गया है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे पार्किंग एरिया दिया गया है और राइट साइड में स्टेयरकेस है, जो हम यहाँ से होते हुए यहाँ छत के ऊपर चले जाएंगे। और यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में लिविंग रूम है और इसमें देखिए यहाँ पे एक टीवी लेआउट किया गया है, इस तरफ सोफ़ा है और इस तरफ भी सोफे का लेआउट किया गया है। अभी मैं बाद में आपको दिखाता हूँ। यहाँ से होते हुए हम हॉल, ये देखिए यहाँ पर भी एक सोफ़ा लेआउट किया गया है। यहाँ से होते हुए हम देखिए डाइनिंग हॉल में आएंगे। यहाँ पे देखिए जो है डाइनिंग टेबल है और यह चार चेयर इसके साथ लगाया गया है भोजन करने के लिए। और आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे एक हैंड वाश लगाया गया है हाथ धुलने के लिए और यह नहाने के लिए बाथरूम है। ये जो अपना यहाँ पे डब्ल्यू सी लगेगा और यह जो एरिया है यह इतना जो है कटआउट रहेगा इसके वेंटिलेशन के लिए और इसके वेंटिलेशन के लिए। और जो है यहाँ पे भी थोड़ा वेंटिलेशन मिलता रहेगा क्योंकि यह प्लाट जो है तीनों तरफ से पैक है। और यहाँ से देखते हैं किचन है, थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको।
ये देखिए किचन प्लेटफॉर्म है और इस पर गैस चूल्हे का लेआउट किया गया है। यहाँ पे ओवन रखा गया है और ये फ्रिज है और इसके नीचे आप देख सकते हैं कि जो है किचन कैबिनेट लगाया गया है। देखिए एकदम मॉडर्न किचन है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और देखिए यहाँ पे जो है ऊपर भी किचन कैबिनेट है, जिनके ऊपर भी कैबिनेट लगा दिया गया है, जिससे कि आप इसके अंदर सारा सामान रख सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं एक बेडरूम है यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पे एक बेड का लेआउट किया गया है, बगल में एक छोटा सा टेबल है जिसमें ड्रावर लगा हुआ है, आप सारे सामान इसमें रख सकते हैं। और यही एक यहाँ पे चेयर रखा गया है और सेम यहाँ पर भी एक बेडरूम है और इसमें भी सेम लेआउट किया गया है। और यह देखिए इतना जो पोर्शन है यह पीछे डक्ट टाइप का दिया गया है, आप इसमें वॉशिंग मशीन रख सकते हैं एक कपड़ा धुलने के लिए। और जो है थोड़ा सा एरिया हम ओपन टू स्काई रख देंगे तो वेंटिलेशन मिलेगा। और यहाँ पे एक पीछे डोर दिया गया है, आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। तो दोस्तों यह आप लोगों ने इसका लेआउट और थ्री डी प्लान देख लिया। चलिए अभी इसका हम जो है डायमेंशन प्लान दिखाते हैं, जिससे कि आपको सारा समझ में आ जाएगा। ये देखिए इसका जो है प्लान है, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे थोड़ा फ्लावर बेड दिया गया है, यह रैंप है और यह पोर्च आप लोग स्टेयर एरिया है। इसका साइज है बारह फीट दस इंच बाई बारह फीट नौ इंच का। और यहाँ पे एक डोर लगेगा, आएंगे ड्राइंग रूम में, इसका साइज है आठ बाई बारह फीट नौ इंच। और एक लॉबी है, मीन्स आपका डाइनिंग हॉल, इसका साइज है नौ फीट नौ इंच बाई आठ फीट दो इंच का। और यहाँ पे किचन दिया गया है छः बाई आठ फीट दो इंच का। और यह किचन का स्लैब यहाँ पे आपको दिखाया था। और यह देखिए जो है बेडरूम है दस बाई ग्यारह फीट का। और एक बेडरूम यह है नौ बाई नौ गुणे बारह फीट छः इंच का। और इतना जो है यह पीछे ओ टी एस दिया गया है, तो इतना जो है कटआउट रहेगा। यह देखिए बात है, यह डब्ल्यू सी यहाँ पे लेआउट हो जाएगा, इतना ओ टी एस रहेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि यह प्लान आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। प्लान पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और जो लोग चैनल पर नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ वह लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। आज के प्लान में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए प्लान के साथ। मेरे प्लान को देखने के लिए और मेरे साथ जुड़े रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।